अब हमें कुछ ऐसे फलन दिए गए होंगे जो कि मानक रूप में नहीं होंगे। तो ऐसे फलनों को हम जहाँ पर चर राशि x है उसका प्रतिस्थापन कर देंगे t के रूप में, या किसी और चर का उपयोग आप कर सकते हैं। और इस प्रकार प्रतिस्थापन करने के बाद जो दिया गया फलन है वह किसी मानक रूप में परिवर्तित हो जाएगा। तो समाकलन की इस विधि को प्रतिस्थापन विधि कहते हैं, जहां पर बहुत सारे प्रश्नों को हम इस विधि का उपयोग करके सरल करेंगे। आइए देखते हैं इसे परिभाषा और फिर प्रश्न। प्रतिस्थापन विधि द्वारा समाकलन, इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड। जब हमें ऐसे फलनों का समाकल ज्ञात करना होता है जो किसी प्रमाणिक रूप में नहीं होते अथवा सरलता से प्रमाणिक रूप ग्रहण नहीं करते, तब हम समाकलन चर x को किसी दूसरे चर t के उचित फलनों के रूप में व्यक्त करते हैं। ऐसा करना प्रतिस्थापन या सब्स्टिट्यूशन कहलाता है। उचित प्रतिस्थापन का कोई निश्चित निर्धारित नियम नहीं है। इस संदर्भ में अनुभव ही सर्वश्रेष्ठ निर्देश का कार्य करता है। अर्थात आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप अच्छे तरीके से इसको सरल कर पाएंगे। उचित प्रतिस्थापन के बाद प्राप्त फलन ऐसा होता है कि प्रमाणिक सूत्रों की सहायता से उसका समाकलन करना सरल हो जाता है। आइए इसे देखते हैं गणितीय रूप में। प्रतिस्थापन विधि। माना कि capital I equal to integration sign f small f of x d x. दोनों पक्षों का यदि हम अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा d by d x of capital I equal to small f of x. जैसा कि हम जानते हैं कि अवकलन और समाकलन एक दूसरे के विपरीत क्रिया है, तो एक दूसरे को अप्रभावी कर देंगे। अब माना small x is a function of phi of t, तब d x by d t equal to phi dash of t. तो इस प्रकार हम आगे लिख सकते हैं d by d t of capital I equal to d by d x of capital I into d x by d t equal to small f of x into phi dash of t. अब चूंकि x जो है वो फाई का फलन है तो इसे लिखा जा सकता है d by d t of capital I equal to f of phi of t into phi dash of t. दोनों पक्षों का t के सापेक्ष समाकलन करने पर हमें प्राप्त होगा capital I equal to integration sign f of phi of t into phi dash of t d t. अतः लिख सकते हैं capital I equal to f of x d x, I equal to integration small f of x d x equal to integration sign f of phi of t into phi dash of t d t.
अब आगे देखते हैं small f of a x plus b का समाकलन या integration of f of a x plus b. माना कि integration I equal to integration sign small f of a x plus b d x. तो यहाँ पर उचित प्रतिस्थापन होगा कि हम a x plus b equal to t लिखें। अब इसको t के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा a into d by d t of x equal to d t by d t equal to one. पक्षांतर करने पर हमें मिलेगा a into d x equal to d t या फिर d x equal to one by a into d t. इसलिए I equal to integration sign f of small t into d t by a. तो वन बाई ए जो है अचर राशि है, ये फलन के या समाकलन चिन्ह के पहले आ जाएगा और ये इक्वल टू मिलेगा one by a integration sign f of t d t. तो इसे आगे लिख सकते हैं equal to one by a capital F of t, जहां पर capital F of t equal to integration sign small f of t d t. तो इस प्रकार हमें यह सूत्र मिल रहा है integration sign small f of a x plus b d x equal to one by a into capital F of a x plus b. कुछ महत्वपूर्ण परिणाम, तो इसमें पहला सूत्र हम देखेंगे sine of a x plus b का समाकलन। माना कि I equal to integration sign sine a x plus b d x. अब यहाँ पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे, a x plus b equal to t रखेंगे और दोनों पक्षों का जब अवकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा a into d by d x of x equal to d t by d x. आगे सरल करने पर हमें मिल जाएगा a into d x equal to d t या फिर d x equal to one by a into d t. तो आगे हम लिख सकते हैं I equal to integration sign sine t d t by a. तो जो ए है यह अचर राशि है, इंटीग्रेशन चिन्ह के पहले आ जाएगा, तो इसे हम लिख पाएंगे I equal to one by a integration sign sine t d t. तो साइन टी का समाकलन माइनस कॉस टी मिलेगा। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं I equal to minus one by a cos t. तो इस प्रकार हमें सूत्र प्राप्त हो रहा है integration sign sine of a x plus b d x equal to minus one by a into cos, cos of a x plus b. इसी प्रकार हम और भी सूत्र ज्ञात कर सकते हैं।
Integration cos of a x plus b d x equal to sine a x plus b upon a. अगला सूत्र है sec square of a x plus b d x equal to tan of a x plus b upon a. चौथा सूत्र है integration साइन ई का power a x d x equal to e का power a x upon a. पांचवा सूत्र integration sine one upon a x plus b d x equal to log of a x plus b upon a. छठवां सूत्र है integration sine a x plus b whole power n d x equal to a x plus b whole power n plus one upon a into n plus one where n is not equal to minus one. तो एन का जो मान है यह ऋण एक नहीं होगा इस सूत्र के लिए, या दूसरे शब्दों में जब n equal to minus one होगा तब इस सूत्र को हम उपयोग नहीं करेंगे। सातवां सूत्र है integration sine sec of a x plus b into tan of a x plus b d x equal to sec of a x plus b upon a. इसमें आठवां सूत्र दिया गया है integration cosec of a x plus b into cot of a x plus b d x equal to minus one upon a cosec of a x plus b. नौवां सूत्र integration cosec square a x plus b d x equal to minus one upon a into cot of a x plus b. अगला सूत्र है integration sine sine a x d x equal to minus cos of a x upon a. अगला सूत्र है integration cos of a x d x equal to sine of a x upon a. अगला सूत्र दिया गया है integration sec square of a x d x equal to tan of a x upon a. अगला सूत्र है integration cosec square a x d x equal to minus cot of a x upon a. अगला सूत्र है integration sec of a x into tan of a x d x equal to sec of a x upon a. अंतिम सूत्र दिया गया है integration sine cosec a x into cot of a x d x equal to minus cosec of a x upon a. तो इन सूत्रों को अलग से याद रखने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें कि जैसे कि पहले सूत्र में है integration sine sine of a x d x equal to minus one upon a cos of a x plus b. Simply यदि साइन एक्स का समाकलन आपको पता है कि ये माइनस कॉस एक्स होता है तो आप उसे लिखेंगे minus cos of a x plus b, और ए एक्स प्लस बी का आप अवकलन कर दीजिए एक्स के सापेक्ष, तो हमें मिलेगा a, और उस राशि को हम a और उस राशि को हमें भाग देना होगा cos of a x plus b से। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है integration sine sine of a x plus b d x equal to minus one upon a into cos of a x plus b. तो इसे आप ध्यान देंगे तो बाकी सभी सूत्रों में इसी अवधारणा का उपयोग करके आप इसका हल लिख सकते हैं। दिए गए फलन का हमें समाकल ज्ञात करना है, जहां पर है y equal to sine three x. तो हमें साइन x का समाकल या समाकलन ज्ञात है, साइन ऑफ थ्री एक्स का समाकलन ज्ञात नहीं है। तो इसके लिए हम प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे और हम लिखेंगे कि माना three x equal to t. अब दोनों पदों का जब आप अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा three d x equal to d t या फिर d x equal to d t upon three. अब इस पद में ये जो हमने प्रतिस्थापन उपयोग किया है उसको हम अप्लाई करेंगे और दोनों पक्षों में पहले हम समाकलन कर लेते हैं। तो integration sine y d x equal to integration sine sine three x d x equal to integration sine three x के स्थान पर हमको लिखना है t और डी एक्स के स्थान पर लिखना है डी टी बाई थ्री, तो ये मिल जाएगा डी टी बाई थ्री। तो ये जो वन बाई थ्री है ये कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा और ये sine t d t, sine t का समाकलन या साइन का समाकलन होता है माइनस कॉस, तो आपको मिल जाएगा one by three minus cos t, या फिर माइनस साइन बाहर ले लेते हैं, minus one by three cos t और टी के स्थान पर आपको रखना है थ्री एक्स और प्लस सी, ये दिए गए फलन का समाकलन है जहां पर सी एक समाकल नियतांक है। अगला प्रश्न दिया गया है y equal to ई का पावर थ्री एक्स। आपको e का पावर x का जो समाकलन है वो ज्ञात है, लेकिन e का पावर थ्री एक्स का ज्ञात नहीं है। तो इसके लिए हम पुनः प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे कि माना three x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा three d x equal to d t या फिर d x equal to d t by three. अब इसका समाकलन को हम आई से प्रदर्शित कर रहे हैं, integration y d x equal to integration e का power three x d x. अब हमने जो प्रतिस्थापन उपयोग किया उसको हम यहाँ पर पुट कर देंगे, अप्लाई कर देंगे। E का पावर थ्री एक्स, और थ्री एक्स के स्थान पर आपको लिखना है t और डी एक्स के स्थान पर आपको लिखना है डी टी अपॉन थ्री। जो वन अपॉन थ्री है ये कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा। इंटीग्रेशन ई का power t d t, e का पावर टी का समाकल ई का पावर टी मिलेगा, तो मिल जाएगा वन बाई थ्री ई का पावर टी प्लस सी।
अब t के लिए जो फिर से प्रतिस्थापन हमने उपयोग किया था, उसे मूल रूप में परिवर्तित कर देते हैं। तो आपको मिल जाएगा वन बाई थ्री ई का power three x plus c, और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करने कहा गया था। फलन दिया गया है sine two x into cos three x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो ये दो अलग अलग पदों के गुणनफल के रूप में है। इसे हम पहले सरल कर लेंगे और एक पद में हम इसे ले आएँगे, अर्थात या एक फलन के रूप में इसे परिवर्तित कर लेंगे। ध्यान दीजिए, ये साइन और कॉस एक्स का या साइन और कॉस दोनों फलों का, फलनों का गुणनफल है। कॉस एक्स को पहले लिख सकते हैं, साइन एक्स को बाद में भी लिख सकते हैं, दोनों तरीके से हम इसे सरल कर सकते हैं। यदि पहले को हम साइन, पहले पद को हम साइन लें, दूसरे पद को हम कॉस लें, तो चूँकि आपको पता है कि two sine A cos A, two sine A cos B, ये होता है sine of A plus B plus sine of A minus B. इस सूत्र का उपयोग करके पहले इसे हम सरल कर लेंगे। तो sine two x into cos three x, इसमें हम दो का गुणा कर रहे हैं और दो का भाग कर रहे हैं। अब ये सूत्र अप्लाई करते हैं, तो ये one by two sine of A plus B, तो sine of two x plus three x plus sine of A minus B, तो ये two x minus three x. आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा one by two sine of five x और यहाँ से मिल जाएगा साइन ऑफ माइनस एक्स, तो मिलेगा माइनस साइन एक्स। अब ये फलन हमें प्राप्त हो चुका है और यही y है। अब इसका समाकलन हम लिखेंगे I integration sine y d x equal to, अब चूँकि कांस्टेंट है हम इसे डायरेक्टली मैं बाहर ले रहा हूँ, और फिर ये sine five x minus sine x, इसका आप समाकलन लिखेंगे। ये one by two sine x का समाकलन होता है माइनस कॉस एक्स, तो ये माइनस कॉस एक्स और एक्स के स्थान पर है फाइव एक्स और अपॉन फाइव हो जाएगा। अवकलन में हम जहाँ पर गुणा करते हैं, समाकलन में उस पद का या उस संख्या का हम भाग देते हैं। फिर साइन एक्स, तो ये मिल जाएगा माइनस माइनस और माइनस प्लस कॉस एक्स और प्लस सी, या फिर इसे आप लिख सकते हैं माइनस, यदि आप ब्रैकेट ओपन कर दें तो मिल जाएगा minus cos five x upon ten plus one by two cos x plus c, जहाँ पर सी एक समाकल नियतांक है।
अगर ये पद आपको क्लियर नहीं हुआ है तो हम इसे इस तरीके से उपयोग कर सकते हैं या इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि साइन फाइव एक्स का आपको समाकलन ज्ञात करना है। तो माना कि five x equal to t तो मिल जाएगा five d x equal to d t या फिर d x equal to d t upon five. अब इसका समाकलन आप ज्ञात कर रहे हैं। Sine five x five x के स्थान पर आपने रख दिया टी, डी एक्स के स्थान पर आपको रखना है डी टी अपॉन फाइव, तो ये जो वन अपॉन फाइव है ये बाहर आ जाएगा। साइन टी डी टी ये मिलेगा माइनस कॉस टी। अब कॉस टी के स्थान पर फिर से फाइव एक्स रख दीजिए तो minus one by five cos of five x. तो इसको हमने यहाँ पर डायरेक्टली इस तरीके से पुट किया है। अगला प्रश्न है cos four x into cos two x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। समाकलन ज्ञात करने के पहले इसे हम सरल कर लेते हैं कि जैसा कि आपको ज्ञात है कि two cos A cos B equal to cos of A plus B plus cos of A minus B, ये सूत्र आपने पढ़ रखा है। तो इस तरीके से यहाँ पर यदि हम दो का गुणा कर दें तो ये इस रूप में परिवर्तित हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि वन बाई टू, ये वाई ही है, वन बाई टू और फिर two into cos four x into cos two x, इस तरीके से इसे लिख रहे हैं। तो one by two cos A plus B तो four x plus two x plus cos four x minus two x. आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा one by two cos six x plus cos two x. अब ये सरल हो चुका है, जहां पर ये दो फलनों का गुणनफल था वहां पर ये योग के रूप में परिवर्तित हो चुका है। अब इसका समाकलन हम लिख रहे हैं y integration y d x equal to one by two, ये जो कांस्टेंट है इसे मैं बाहर लिख रहा हूं, cos six x plus cos two x और ये डी एक्स। समाकलन करेंगे one by two cos six x का, चूंकि कॉस एक्स का समाकलन साइन एक्स होता है तो आपको मिल जाएगा sine six x upon six plus cos का अगेन साइन और फिर आप प्लस सी लिख सकते हैं, जहां पर सी समाकल नियतांक है। वन बाई टू का अंदर गुणा कर देंगे तो मिल जाएगा sine six x upon twelve plus sine two x upon four plus c, और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। प्रश्न दिया गया है y equal to sine cube x into cos of x by two.
इसे सरल करने के पहले या इसे समाकलन करने के पहले इसे हम थो, हमें थोड़ा और सरल करना होगा और इसके लिए आपको सूत्र ज्ञात होना चाहिए। Sine cube x equal to one by four three into sine x minus sine three x. या फिर आपने ये सूत्र पढ़ा है कि sine three x equal to three sine x minus four sine cube x. तो इसको सरल करके, इसको सरल करके हम इस रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। ये जो साइन क्यूब है उसे हम दो फलनों के अंतर के रूप में इस तरीके से लिख सकते हैं। साइन क्यूब एक्स है उसे इस रूप में हम परिवर्तित कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा y equal to one by four three into sine x minus sine of three x और फिर ये है cos of x by two. Multiply करेंगे तो मिल जाएगा थ्री बाई फोर ये साइन एक्स और ये कॉस एक्स बाई टू, फिर minus one by four sine three x into cos of x by two. अब two sine A cos B, ये सूत्र हमने पढ़ा है, ये होता है sine of A plus B plus sine of A minus B. इस सूत्र का हम उपयोग करके इसे सरल कर लेंगे तो ये आपको मिल जाएगा three by four, two multiply करेंगे और टू डिवाइड करेंगे, इसका मतलब ये कि ये हो गया two sine x cos x by two. इसी प्रकार माइनस वन बाई फोर और ये टू मल्टीप्लाई कर रहे हैं और टू डिवाइड कर रहे हैं, ये मिल जाएगा three by eight two sine of sine A cos B, तो sine of A plus B, तो sine A plus B plus sine A minus B, फिर minus one by eight again sine A plus B plus sine A minus B. आगे सरल करते हैं, ये three by eight sine of three x by two plus sine of x by two minus one by eight sine seven x by two plus sine five x by two. ये y इक्वल टू है। अब इसका हम समाकलन ज्ञात करते हैं तो इसे हम लिख रहे हैं i equal to integration y d x.
कांस्टेंट है थ्री बाई एट, इसे कॉमन ले लेते हैं। Then sine of three x by two plus sine x by two इसका डी एक्स, फिर minus one by eight integration sign sine seven x by two plus sine five x by two d x. Three by eight sine x का समाकलन माइनस कॉस एक्स होता है, तो minus cos three x by two और फिर अपॉन थ्री बाई टू, फिर minus cos x by two by one by two. इसी तरीके से minus one by eight sine x का minus cos seven x by two by seven by two, फिर minus cos five x by two by five by two और प्लस सी। तो इसे जब सरल करेंगे तो हमको मिल जाएगा थ्री बाई एट और ये two by three minus cos three x by two, फिर minus sign three by eight और फिर ये two by one cos of x by two, minus और minus plus one by eight और ये हो जाएगा two by seven cos seven x by two और माइनस और minus again plus one by eight into two by five और cos five x upon two plus c. तो मिल जाएगा, देखिए थ्री और थ्री कैंसिल, टू दो एकम दो और दो चौक आठ, तो मिल जाएगा minus one by four cos three x by two और ये minus three by four cos of x by two plus one by twenty eight cos seven x by two plus one by twenty cos five x upon two plus c. और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला फलन दिया है कॉस क्यूब एक्स, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। इसे दो तरीके से सरल कर सकते हैं। पहले तो ये कि इसे आप cos x into cos square x लिख सकते हैं, और फिर यदि इसका समाकलन करना हो तो लिखेंगे integration y d x integration sign cos x और कॉस स्क्वायर एक्स को आप लिख सकते हैं one minus sine square x d x. अब यहाँ पर यदि आप उपयोग करें प्रतिस्थापन का कि sine x equal to t, तो साइन एक्स का जब अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा cos x d x equal to d t. ये जो प्रतिस्थापन है इसे आप अप्लाई कर देते हैं Cos x और dx ये परिवर्तित हो जाएगा dt में और इसे आप लिख पाएंगे one minus t square d t. इसका समाकलन करेंगे तो वन का समाकलन t और टी स्क्वायर का समाकलन t cube upon three plus c. अब यदि आप t की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दें तो आपको मिल रहा है sine x minus sine x का cube upon three plus c, ये इसका उत्तर है। या फिर आपको पता है कि cos three x equal to होता है four cos cube x minus three cos x। यहां से आपको मिल जाएगा cos cube x, ये इधर आकर के प्लस हो जाएगा, तो cos three x plus three cos x और ये वन बाई फोर। तो cos cube x को हम लिख सकते हैं one by four cos three x plus three cos x। अब y इक्वल टू हो गया है cos cube x equal to one by four into cos three x plus three cos x। इसका समाकलन i integration y d x equal to ये वन बाई फोर फिर integration sign cos three x plus three cos x और फिर ये डी एक्स। Cos x का समाकलन sin x, तो यहां से मिल जाएगा one by four minus sine three x upon three और फिर माइनस थ्री कॉस का हो जाएगा साइन एक्स और प्लस सी। आगे सॉल्व करें तो लिख सकते हैं minus sine three x upon twelve minus three by four sine x plus c. तो इसमें दोनों उत्तर सही हैं। सिंप्लीफाई करेंगे तो ये इस रूप में भी परिवर्तित हो जाएगा और ये उस रूप में परिवर्तित हो जाएगा।